bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav ने कहा है कि राज्य में प्रसव के बाद महिलाओं और छह से उनसठ माह तक के बच्चों का एनीमिया से ग्रसित होना स्वास्थ्य अधिकारियों के लिए एक चुनौती पैदा कर रही है। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग का भी प्रभार संभाल रहे Tejashwi Yadav ने इस मामले पर चिंता व्यक्त की है। उन्होंने कहा है कि जिले के अधिकारियों को एनीमिया में कमी लाने का निर्देश दे दिया गया है। आपको बता दें कि Tejashwi Yadav ने कहा है कि अधिकारियों को नियमित रूप से आयरन फॉलिक एसिड की गोलियां लेने के सकारात्मक प्रभाव के बारे में महिलाओं के बीच जागरूकता फैलाने का निर्देश दिया गया है। बता दें आपको कि उन्होंने कहा है कि राज्य में करीब तिरसठ प्रतिशत महिला और उनसठ प्रतिशत बच्चे छह से उनसठ माह तक के एनीमिया के ग्रसित हैं। प्रसव के बाद बयालीस दशमलव छह प्रतिशत महिलाओं को एनीमिया से ग्रसित होना निश्चित तौर पर चिंता का विषय है। bihar में गर्भवती महिलाओं की एनीमिया से ग्रसित होने की दर अस्सी प्रतिशत हो गई है। एनीमिया एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें खून में लाल रक्त कोशिकाओं का आर बी सी यानी हेमोग्लोबिन का संकेंद्र सामान्य से कम हो जाता है। हेमोग्लोबिन की जरूरत ऑक्सीजन को ऊतक तक पहुंचाने के लिए पड़ती है। बता दें कि रक्त में पर्याप्त मात्रा में इसकी मौजूदगी नहीं रहने पर शरीर में ऊतकों तक ऑक्सीजन पर प्रभाव करने की रक्त की क्षमता कम हो जाती है। आयरन हेमोग्लोबिन का एक मुख्य तत्व है और अनीमिया के सबसे सामान्य कारण में पोषक तत्वों विशेष रूप से लोहे की कमी शामिल है। मलेरिया, तपेदिक, टी बी और परजीवी संक्रमण जैसे रोग भी अनीमिया के कारण होते हैं। बता दें कि हाल में विधानसभा के पटल पर रखी गई bihar आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट दो हज़ार बाईस तेईस के मुताबिक एनीमिया से ग्रसित बच्चों का प्रतिशत दो हज़ार पंद्रह सोलह से बढ़कर तिरसठ प्रतिशत से बढ़कर उन्नीस बीस में उनहत्तर प्रतिशत हो गया है, जो पाँच प्रतिशत की वृद्धि है। रिपोर्ट के अनुसार राज्य के अड़तीस में से तीन जिलों में छह से उनसठ माह की आयु के बच्चे में एनीमिया की दर अत्यधिक है। इन तीन जिलों में जमुई, नालंदा और शेखपुरा जैसे राज्य शामिल हैं। बता दें कि रिपोर्ट में कहा गया है कि एनीमिया की सबसे कम मौजूदगी वाले तीन जिले गोपालगंज में छप्पन दशमलव एक प्रतिशत है, पूर्वी चंपारण में इकसठ और पश्चिम चंपारण में इकसठ दशमलव छह प्रतिशत है। तो bihar के उप मुख्यमंत्री एवं स्वास्थ्य मंत्री Tejashwi Yadav ने इस पर चिंता व्यक्त की है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे N B C twenty four पर।